Covid-19 पेंडेमिक ने देश और दुनिया के सामने एक बड़ी चुनौती पिछले लगभग डेढ़ वर्ष से रखी और उस चुनौती के समय भी माननीय मोदी जी के नेतृत्व में जहां एक और देश के गरीब और देश की जनता को अलग-अलग राहत समय-समय पर देने का काम किया, और वहीं पर मेक इन इंडिया vaccine बनाने का काम भी हुआ। वैक्सीन बनाई भी और लगाने के काम में भी आज एक बड़ी उपलब्धि देश ने हासिल की है। 100 करोड़ वैक्सीन, 100 Crore Vaccination भारत ने पूरा किया है, जिसके अवसर पर मैं सभी देशवासियों को, विशेष तौर पर फ्रंटलाइन वर्कर्स को, सभी राज्यों को बधाई देता हूं। Doctors, health workers, paramedical staff, इन सब का एक बहुत बड़ा योगदान रहा। भय और भ्रम की स्थितियां भी पैदा की गई, लेकिन उसके बावजूद भी लोग आगे बढ़कर आए, वैक्सीनेशन करवाया और भारत ने 100 Crore Vaccination का एक मुकाम हासिल किया है। ये बड़ी उपलब्धि है। और इस समय में भी माननीय प्रधानमंत्री जी ने हमें नेतृत्व दिया और देश को आगे बढ़ाने का काम किया, उनका आभार प्रकट करते हैं। भारत ने वो मुकाम हासिल किया है। देखिए, बड़े-बड़े देश, विकसित देशों में भी जिस तरह से वैक्सीनेशन को लेकर ड्राइव शुरू की गई, लेकिन भारत जिस मुकाम पर पहुंचा है, 100 करोड़ नंबर अपने आप में बहुत कुछ कहता है कि चाहे बर्फीले पहाड़ों को पार करके जाकर, नदियों को पार करके, दुर्गम क्षेत्रों में, पिछड़े क्षेत्रों में जाकर, जिस तरह से वैक्सीनेशन ड्राइव को हमारे डॉक्टर्स ने, लैब टेक्नीशियंस ने, नर्सेज ने, पैरामेडिकल स्टाफ ने और इससे मुहिम से जुड़े हुए लोगों ने जन-जन तक पहुंचाने का काम किया है, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। और दुनिया आज भारत की ओर देख रही है कि 100 करोड़ का आंकड़ा पाना एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। पिछले साल शायद इस समय के दौरान कोई सोच भी ना रहा हो कि क्या होगा, लेकिन चंद महीनों के अंदर 100 करोड़ का आंकड़ा पाना अपने आप में बहुत कुछ कहता है। और जो लोग कल तक ताली और थाली पर मजाक उड़ाते थे, उनके सामने भी आया है। जो लोग कल तक भारत की वैक्सीन के ऊपर प्रश्न खड़ा करते थे, उनके लिए भी जवाब है कि हिंदुस्तान की जनता ने अपने वैज्ञानिकों पर, मेक इन इंडिया पर विश्वास भी किया और वैक्सीन ने भारत के करोड़ों लोगों की जान बचाने का काम भी किया है।